रैसलर शुशिल कुमार खोल रहा गुना के राज सुनकर पुलिस भी हैरान नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सुरेंदर सुनी न्यूस्ट्विंटी इंडिया की क्राइम सीरीज में आप सभी का स्वागत है आज की कहानी ऐसे कातिल रैसलर की है जिसने रैसलिंग की दुनिया से गुना की दुनिया में कदम रखा पहले 19 दिन पुलिस के साथ चुहें बिल्ली का खेल कही दाव पेच लेकिन वह तो कुष्टी के आखाडे में चलते हैं क्योंकि यहाँ पेलवान शुशिल कुमार कानून के साथ वह दाव पेच नहीं खेल सका जो वह चाता था जब दिल्ली पुलीस की स्पेशल सेल ने शुशिल कुमार की दोड़ भाग खत्म कर दी और उसे शिकंजे में कस लिया तो शुशिल को लेकर अब जो खुला से हो रहे हैं वाकई हैरान करने वाले हैं छे दिनों के लिए कोट ने शुशिल कुमार को पुलिस का खास महमान बनाया है लेकिन यहाँ पुलिस की खातिरदारी का तोर तरी का कुछ अलग होता है यह तो शुशिल कुमार देश और दुनिया में अपने पेलवानी के जोहर दिखा चुका है कई मैडल अपनी जोलिंग के हवाले कर चुका है और कुष्टी प्रेमियों के लिए वह उनका आइडल भी बन चुका है लेकिन अब गुणा का आइना आहिस्ता आहिस्ता साफ हो रहा है अब यह तस्विर सामने आने लगी है जिसके बाद यह साफ होने लगा है कि शुशिल के दाव पेच के अबल अखाडे में ही नहीं बलकि गुणा के रास्ते पर भी वह उन्हें आजमाया करता था आप जानते हैं कि दो बार उलम्पिक पड़क पर कबजा करदेश का मान सम्मान बढ़ाने वाले रैसलर शुशिल कुमार पर पहलवान सागर के कतल का आरोप है लेकिन यहां कहानी अकले शुशिल कुमार से ही नहीं जुड़ी थी बलकि वारदात के उस वक्त के साथ कुछ ऐसे लोग भी शामिल थे जो गुना की दुनिया से जुड़े हुए थे बस जब पुलिस को इस बात का पता चला तो फिर कहानी का एक एक पेरा साफ होता चला गया दर असल सागर हत्या कांड की शुरुआत उस वक्त हुई जब चार मई की रात शुशिल के कही साथियों के साथ मॉडल ताउन हाउल फ्लेट के नीचे पहुँचा बताया जाता है कि उसके साथ अपराद की दुनिया में तहल का मचा देने वाले कुछ लोग भी शामिल थे शुशिल के साथियों के बुलाने पर सागर और उसके कुछ दोस्त बाहर आए और करीब उन्हें आदा दरजन कारों में बिठा लिया गया इसके बाद सभी को चत्र साल स्टेडियम ले जाया गया जहां दोनों गूटों में जम कर विवाद हुआ कहा जाता है कि यहां काला जखीडी के कुछ बदवाश भी मौजूद थे इन लोगों ने हवा में कहीं गोलियां चलाई शुशिल और उसके साथियों ने सागर और उसके दोस्तों को लाठी और डंडों से पीटना शुरू कर दिया इसी दोरान सागर के एक साथी ने मौका देखकर पुलिस को खबर कर दी पुलिस मौके पर पहुँची वहीं शुशिल समित बाकी पहलवान मौके से फरार हो गए बताया जाता है कि यहां से फरार होने के बाद पहलवान शुशिल कुमार सबसे पहले शाली मार इलाके में अपने खास जानकार के पास पहुँचा वहाँ से वहाँ यूपी के मुजवफर नगर निकल गया इसके बाद उतराकंड का रूख किया बस फिर वह कभी यूपी कभी हरियाना पंजाब और दिल्ली में अपने ठीकाने बदलता रहा लेकिन जनाव आखिरकार कानून से कौन बच सकता है और ऐसा ही कुछ शुशिल कुमार के साथ भी हुआ पुलिस तफ्तिस में सामने आया है कि बाहरी दिल्ली में रहने वाले एक शुशिल और उसके साथियों को करीब 10 से 11 सीम मुहया कराई वह उनकी मदद से लगातार इंटरनेट कॉलिंग कर अपने करिबियों के संपर्क में रहा पुलिस सुत्रों का दावा है कि शुशिल के पास रुपे खत्म हो गए थे और वह रहिवार को रुपे लेने के लिए दिल्ली आया था और फिर वह पुलिस के बिच्छाए जाल में फज गया बहरहाल अभी सामने ये भी आया है कि रैसलर शुशिल के कई आपरादिक गिरों से तालुकात रहे हैं और वे ऐसे मौके पर बदमाश शुशिल के साथ होते थे वारदात के बाद पुलिस को मिली कार और हतियार भी कुछ इसी तरफ इशारा करते हैं फिलाल रैसलर शुशिल छे दिन तक पुलिस के सामने राज खोलेगा और जाहिर है कि जब शुशिल से जुड़ी हुई कई अंजानी कहानिया भी सामने आएगी जो वाकई हैरान कर सकती है भीरो रिपॉर्ट नूस्ट्वेंट इंडिया